Hello friends, welcome to swing trade. Friends, आज हम बात करेंगे कुछ swingtrade के बारे में। ये कुछ स्टॉक मैं सिलेक्ट किया हूँ जो कि ये स्टॉक को अगर हम swingtrade के लिए लेके चलते हैं तो हमें आने वाले टाइम पे एक बहुत अच्छा सा प्रॉफिट हो सकता है। तो इसका जो टाइम पीरियड है आपको मिनिमम होल्डिंग करना पड़ेगा, जो कि six months to one year तक इस स्टॉक को होल्ड करना पड़ेगा, ताकि अच्छा सा गेन भी आपको मिल सकता है। फ्रेंड्स चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो में पहला स्टॉक के बारे में बात करेंगे हम, जो कि कोलपाल इंडिया है। अगर कोलपाल को देख, देखते हैं हम, कोलगेट को, कोलगेट कंपनी में अगर हम देखते हैं, यहाँ पे एक करेक्शन पे बहुत बढ़िया सा करेक्शन पे ये स्टॉक आ रहा है, ठीक है। 200 डे मूविंग एवरेज के नीचे भी आ चुका है और एक बड़ा सा करेक्शन भी हुआ है। अगर हम इस स्टॉक के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे एक सिक्सटीन परसेंटेज, सेवनटीन परसेंटेज का करेक्शन भी आ चुका है, जो कि एक लार्ज कैप स्टॉक है, ठीक है। तो ये सब स्टॉक में अगर इतना बड़ा सा करेक्शन आता है ट्वेंटी परसेंट तक का है, और ये भी फिर एफ एम सी जी का स्टॉक है, तो ऐसा स्टॉक में हमें पोजीशन बनाना चाहिए जो कि ये रिस्क फ्री होता है। एफ एम सी जी स्टॉक जो होता है इसमें ज़्यादा रिस्क भी नहीं है, ठीक है। अगर आपको इसका टारगेट के लिए देखना है तो यहाँ पे हम देख सकते हैं, थोड़ा सा अगर हम देखते हैं यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक पैटर्न भी बन रहा है। अगर हम देखेंगे यहाँ पे एक ये कप भी बन रहा है, यहाँ पे एक बढ़िया सा कप पैटर्न बन रहा है, उसके साथ में हैंडल भी बन रहा है। तो इसी हिसाब से अगर हम इस स्टॉक को लेके चलते हैं, एक अच्छा सा हमें गेन मिल सकता है। अभी अगर आप यहाँ से बाय करके यहाँ तक अगर चलते हैं ये तो बहुत जल्दी ये टारगेट आ सकता है, जो कि एटीन परसेंटेज का गेन है। आपको ज़्यादा से ज़्यादा इसके लिए ज़्यादा दिन भी नहीं लगेगा, बहुत कम टाइम में इसका प्रॉफिट आ सकता है। लेकिन अगर थोड़ा सा इस स्टॉक को अगर होल्ड करना चाहते हैं तो आप होल्ड करके चल सकते हैं। एक बढ़िया सा आपको मूवमेंट स्टॉक में देखने को मिल सकता है, एक बढ़िया सा गेन भी आपको देखने को मिल सकता है। अगर आप वहाँ तक ऑल टाइम हाई तक ट्रैक करके चलते हैं तो यहाँ पे एक फोर्टी फाइव परसेंटेज का गेन आपको मिल सकता है ये स्टॉक में, और लार्ज कैप स्टॉक है, ठीक है। आपका रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट भी है। अभी जो current market price current level पे चल रहा है, पंद्रह सौ का लेवल पे चल रहा है। अभी अगर फिफ्टीन हंड्रेड का लेवल पे अगर आप बाय करके चलेंगे तो आपको जो टारगेट रहेगा, आपका ये टारगेट रहेगा इक्कीस सौ नब्बे तक का टारगेट के लिए आप चल सकते हैं। अभी आपका जो टारगेट रहेगा ये, ये इक्कीस सौ नब्बे तक का टारगेट रख के चल सकते हैं, ठीक है। तो एक बढ़िया सा स्टॉक है, इसके लिए आपको अपना होल्डिंग रखना चाहिए मेरे हिसाब से, क्योंकि यहाँ पे रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट है, इतना ज़्यादा रिस्क नहीं है यहाँ पे, ठीक है। अभी इसका अगर हम मार्केट कैप भी एक बार देख लेते हैं, यहाँ पे देखिए फोर्टी वन थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैप है, और स्टॉक का आर ओ सी अगर देखेंगे नाइन्टी टू का आर ओ सी है। अगर हम इसका डेट फ्री कंपनी भी है और प्रॉफिटेबल कंपनी है, प्रमोटर प्लेज भी जीरो है, हर एक साइड से बढ़िया सा एक नज़र आता है। जहाँ पे हम इनका प्रोडक्ट यूज करते हैं उस हिसाब से अगर प्रमोटर का होल्डिंग भी देखेंगे एक बेहतरीन होल्डिंग है। यहाँ पे एफ आई आई का भी डाटा देख लीजिए, जो कि यहाँ पे स्टेक हमेशा एफ आई आई इंक्रीज करते जा रहे हैं। तो इसी हिसाब से हमें लगता है कि यहाँ पे एक अच्छा सा प्रॉफिट आ सकता है। ये स्टॉक में आप पोजीशन बना के रखिए, बढ़िया सा गेन आपको मिल सकता है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे, जो कि बैंक ऑफ इंडिया। फ्रेंड्स, इसको मैंने क्यों सिलेक्ट किया हूँ वो इसका रीज़न भी मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि आप बोले हैं कि यहाँ पे तो इतना बड़ा सा एक करेक्शन आया है, उसके बावजूद भी ये स्टॉक आप क्यों सिलेक्ट किए हैं, उसका रीज़न भी, इसके पीछे का रीज़न भी मैं आपको बताता हूँ। एक बार इसका रिजल्ट पे चलते हैं, बैंक ऑफ इंडिया का रिजल्ट पे। यहाँ पे देखिए इसका रोज जो रिजल्ट यहाँ पे आया है स्टॉक का रिजल्ट देखिए, जहाँ पे पिछला सितंबर में यहाँ पे 543 करोड़ का प्रॉफिट था, अभी देखिए 1073 करोड़ का प्रॉफिट आ चुका है, बिल्कुल डबल हो चुका है प्रॉफिट में। प्रॉफिट में एक बहुत बढ़िया सा जंप हुआ है। तो इसी हिसाब से ये स्टॉक का अगर प्राइस हम देखेंगे उसी हिसाब से उसी लेवल तक जाना चाहिए, जहाँ पे अगर हम देखते हैं पिछला बारह क्वार्टर का, पिछला ट्वेल्व क्वार्टर का अगर हम डाटा देखते हैं, यहाँ पे देखिए सबसे हाईएस्ट यहाँ पे प्रॉफिट आया है, समझ रहे हैं ना, तीन साल में लास्ट थ्री इयर्स में सबसे हाईएस्ट यहाँ पे प्रॉफिट आया है। जब हाईएस्ट प्रॉफिट आया तो हाईएस्ट लेवल तक भी ये जा सकता है, ठीक है। अगर तीन साल का हम हाईएस्ट लेवल भी देखते हैं, देखिए यहाँ पे तीन साल का अगर हाईएस्ट लेवल देखते हैं तो ये स्टॉक का प्राइस 200 तक भी जा सकता है। लेकिन अगर अभी हम बाय करके चलते हैं इमीडिएटली टारगेट अगर हम देखते हैं swingtrade के लिए, एक अच्छा सा टारगेट हमें मिल सकता है मेरे हिसाब से, ठीक है। मैं तो इस स्टॉक को अपना पोजीशन बनाना जा रहा हूँ, लेकिन आप एक बार पोजीशन बनाने से पहले खुद एक बार खुद का एनालिसिस कीजिए, उसके बेस पे आप लीजिए, ठीक है। मेरा कहने पे नहीं, आप खुद का एनालिसिस के बेस पे लीजिए। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जिस लेवल पे अभी चल रहा है 62, अगर 62 का लेवल से अगर आप लेके चलेंगे इस स्टॉक को, तो यहाँ पे आपको कितना परसेंटेज का गेन मिल सकता है देख लीजिए। जो फास्ट लेवल आपका है यहाँ पे एक 38 परसेंटेज का गेन है, बड़ा इजीली मिल सकता है। ये ज़्यादा दिन भी आपको नहीं लगेगा फ्रेंड्स, ये सिक्स मंथ्स लग सकता है, सिक्स मंथ्स में ये गेन आपको अचीव हो जाएगा, ठीक है। अगर थोड़ा सा और नेक्स्ट लेवल तक अगर चलते हैं, यहाँ पे नेक्स्ट लेवल तक अगर आप देखते हैं ये स्टॉक में, देख लीजिए नेक्स्ट लेवल तक यहाँ पे सिक्सटी परसेंटेज का गेन आपको मिल सकता है, ठीक है। ये सब मतलब यहाँ पे प्रैक्टिकल मिल सकता है, ऐसा नहीं है कि हम हवा में बात कर रहे हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं। बढ़िया सा स्टॉक है, प्रॉफिट भी पोस्ट किया है, हमें बढ़िया सा लेवल पे अभी मिल रहा है, ठीक है। अभी रिजल्ट के बाद में अभी तक यहाँ पे किसी का नज़र नहीं आया है, जब नज़र आएगा ऑपरेटर उठा के ले जाएंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पे हमने वीडियो भी बनाया था जहाँ पे इस लेवल से आपको बताया था, अभी भी देर नहीं हुआ है, अभी आप बाई करके चल सकते हैं, बढ़िया सा स्टॉक है, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि फ्रेंड्स ये कैम्स है। कैम्स का स्टॉक को भी अपना पोर्टफोलियो में लेके चल सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नज़र नहीं आ रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पे एक अच्छा सा गेन आपको मिल सकता है। लेकिन अगर आप रिजल्ट की बात करेंगे, यहाँ पे रिजल्ट के लिए अगर आप इंतजार करना चाहते हैं तो थोड़ा सा इंतजार भी कर सकते हैं, क्योंकि रिजल्ट इसका आने वाला है। एक बार यहाँ पे जाके देख लेते हैं कैम्स का रिजल्ट अभी ये कुछ फिफ्टींथ को आने वाला है कैम्स का।
देखिए फिफ्टींथ नवंबर को इसका रिजल्ट आने वाला है। अगर आप इंतजार करना चाहें तो इंतजार कर सकते हैं, नहीं तो अभी लेके भी चल सकते हैं कि बढ़िया सा लेवल पे भी आपको मिल रहा है। अगर यहाँ से भी आप ये लेवल पे बाय करके चलते हैं आपको एक अच्छा सा गेन मिल सकता है। देखिए एक Multibagger स्टॉक है, कोई प्रॉब्लम नहीं, एसेट मैनेजमेंट कंपनी है, म्यूचुअल फंड मैनेज करती है। तो अगर इसी हिसाब से अभी अगर पोजीशन बना के चलेंगे ना तो आप देखिए एक थर्टी फाइव परसेंटेज का गेन आपको ईजिली मिल सकता है ये स्टॉक में, swingtrade में, ठीक है। लेकिन इसका जो टाइम पीरियड रहेगा मिनिमम सिक्स मंथ्स रहेगा फ्रेंड। ऐसा किस, आपका किस्मत अगर सही रहा, ठीक है ना, तो हो सकता है आपको थ्री मंथ्स में मिल जाए, लेकिन मिनिमम जो होल्डिंग पीरियड है सिक्स मंथ्स रखना चाहिए मेरे हिसाब से। और six months to one year मान के चलिए, क्योंकि हमें गेन भी तो अच्छा सा मिल रहा है ना, जहाँ पे फोर्टी परसेंट का गेन मिल रहा है, जहाँ पे हम साल का एक्सपेक्शन एक्सपेक्ट हमारा जो उम्मीद रहता है, एक्सपेक्टेशन रहता है thirty five thirty percent to forty percent, वो तो मिल ही रहा है, ठीक। तो मेरे हिसाब से ये अपना पोर्टफोलियो में लेके चल सकते हैं, जो कि रिस्क फ्री है, इतना ज़्यादा रिस्क भी नहीं है। हम्म, तो ये स्टॉक का अगर हम फाइनेंशियली एक बार देख भी देख भी लेते हैं, देख लीजिए। देखिए यहाँ पे डेट फ्री कंपनी है, प्रमोटर प्लेज भी यहाँ पे जीरो है, ऑल टाइम हाई जहाँ पे था फोर थाउजेंड के पास में, अभी अभी टू थाउजेंड नाइन हंड्रेड के पास में मिल रहा है। एक मिड कैप स्टॉक है, चौदह हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है, आर ओ सी भी फिफ्टी सेवन है, ठीक है ना। तो आर ओ ई भी यहाँ पे फोर्टी फोर परसेंट का है। तो इस स्टॉक में हमें अपना पोजीशन बना के चल सकते हैं, एसेट मैनेजमेंट कंपनी है, ठीक है ना। तो इस हिसाब से इन्वेस्टर का अगर हम देखते हैं, यहाँ पे प्रमोटर के पास में थर्टी परसेंटेज है, यहाँ पे एफ I के पास में ट्वेंटी सिक्स परसेंटेज है और डी I के पास में फिफ्टीन परसेंटेज है। तो इस स्टॉक में हम पोजीशन बना के चल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि प्रॉफिटेबल कंपनी है। देखिए ऑल टाइम पे हमेशा प्रॉफिट ग्रोइंग होते जा रहा है, यहाँ पे कोई नेगेटिविटी हमें नजर नहीं आ रहा है। लेकिन स्टॉक करेक्शन होना चाहिए, इसीलिए कि जहाँ पे इतना बड़ा सा एक रिटर्न दे देता है स्टॉक थोड़ा सा करेक्शन होना चाहिए भी, ठीक है ना। अगर करेक्शन नहीं मिलेगा तो फिर हम कैसे एंट्री कर सकते हैं उस लेवल पे, ठीक है। तो इस इस चीज़ के लिए हमें डरने का बिल्कुल कोई ज़रूरत भी नहीं है। नेक्स्ट स्टॉक के फ्रेंड्स बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, जो कि हमने इस लेवल पे पोजीशन बना के बैठे हुए हैं। उसके बाद में क्या हुआ, रिजल्ट खराब आया, उसकी वजह से स्टॉक यहाँ पे करेक्शन पे आ चुका है, करेक्शन मोड पे, ठीक है। लेकिन अभी क्या किसी का मन में वही सवाल आ रहा है कि अभी ये स्टॉक में से निकल जाएं क्या? फ्रेंड्स ऐसा नहीं है, कोई भी स्टॉक में हम पोजीशन बना के चल रहे हैं, अपना पोजीशन जब टारगेट जब तक नहीं आया तब तक होल्ड करके चलना चाहिए। जब तक कंपनी प्रमोटर का कोई प्रॉब्लम इशू नहीं आया है, जब तक कंपनी कोई मतलब फंडामेंटल कोई ख़राब नहीं हुआ है, तब तक हमें होल्ड करना चाहिए। ऐसा नहीं कि एक ही क्वार्टर का रिजल्ट पे हमें बिल्कुल भरोसा नहीं तोड़ देना चाहिए। यहाँ पे देखिए प्रॉफिट आया है फोर्टी टू करोड़ का प्रॉफिट आया है, पहले सेवेंटी वन करोड़ का प्रॉफिट था, प्रॉफिट में डिक्लाइन हुआ है, ये तो सही बात है, डिक्लाइन हुआ है, ठीक है ना। लेकिन फिर भी उसके बावजूद अभी होल्डिंग करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे देखिए सेल्स में कोई इतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा है। सेल्स में सिक्स थर्टी फाइव करोड़ का सेल्स तो हुआ है ना, इन्होंने मेहनत तो किया है ना, सेल्स तो आया ना, सेल्स तो हमेशा आते जा रहा है। यहाँ पे ऐसा तो नहीं कि सेल्स में कम हो गया।
तो यहाँ पे नेगेटिविटी और किस चीज़ का नेगेटिविटी है, यहाँ पे देखिए प्रमोटर ने कोई स्टॉक सेल कर दिया क्या, ऐसा तो नहीं है, सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं। एफ आई ने कोई पोजीशन कम किया नहीं, सबका पोजीशन बराबर है, ठीक है, सब मैनेजेबल है, कोई प्रॉब्लम नहीं है स्टॉक में, आप पोजीशन बना के रखिए। फिर से नेक्स्ट क्वार्टर में प्रॉफिट बढ़िया से आ सकता है, उस टाइम पे स्टॉक अपना प्राइस तक चला ही जाएगा, टारगेट तक, ठीक है। नहीं तो कोई एक न्यूज आएगा, अच्छा सा पॉजिटिविटी न्यूज आएगा और न्यूज के बेस पे भी स्टॉक जा सकता है। आपने देखा हुआ है ना पिछले बहुत सारा स्टॉक में न्यूज बेस पे भी तो जा रहा है ना। ऑपरेटर को जब पता चलेगा कि अभी आगे अच्छा सा बिजनेस में अभी इनको ग्रोथ आने वाला है तो इमीडिएटली ऊपर लेके जाएंगे। उस टाइम पे प्रॉफिट लॉस कुछ नहीं देखते हैं। ऑपरेटर को जहाँ पे अच्छा लगता है वहाँ पे दूसरा स्टॉक से सेल करके फिर स्टॉक में पोजीशन बनाते हैं, क्योंकि हमेशा हर किसी के पास में इतना फंड नहीं होता है कि हर एक स्टॉक को ऊपर लेके जाएंगे, ठीक है। तो कुछ स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग भी आएगा, कुछ स्टॉक को ऊपर लेके जाएंगे। तो ये स्टॉक के भी अपना पोजीशन बना के रखिए, आपको प्राइस में एक अच्छा सा मूवमेंट आगे आने वाला टाइम पे मिल सकता है। लेकिन जिसको फ्रेश पोजीशन बनाना है फ्रेंड्स, आपके लिए एक सुनहरा मौका है, ठीक है। एक बहुत बड़ा गोल्डन अपॉर्चुनिटी है स्टॉक में, अगर आप देखेंगे एक बहुत बड़ा गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। यहाँ पे देखिए बहुत बड़ा सपोर्ट है, यहाँ पे जो सपोर्ट आपको निकल करके आता है ये 500 से लेके 510 से लेके 510 से लेके यहाँ पे 550 तक आप बाय करके चल सकते हैं। बढ़िया से यहाँ पे सपोर्ट एक बना हुआ है, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे कंसोलिडेशन जोन था ना, वही कंसोलिडेशन जोन में आ रहा है। तो अभी यहाँ से आप बाय करके चलिए। अगर आपको बाय एंड डिप्स की स्ट्रेटेजी अप्लाई करना है, यहाँ पे भी थोड़ा सा अभी बाय एंड डिप्स कर सकते हैं। मैं तो अभी वही फंड का कुछ वेट कर रहा हूँ, जहाँ पे कुछ मेरा प्रॉफिट आएगा तो उसी टाइम पे ये स्टॉक में पोजीशन बनाऊंगा, क्योंकि मेरा जो सन टीवी से जो प्रॉफिट आया था मैं आपको बताया नहीं था, उसको मैंने यहाँ पे पोजीशन में थोड़ा सा इंक्रीज़ किया हूँ, कुछ शेयर और बाकी बाई किया हूँ, जो कि आईजीएल में भी कुछ बाई किया हूँ, क्योंकि हमने आईजीएल बाई किए थे 526 पे, ऐसा कुछ था शायद आईजीएल पे। तो उस हिसाब से फिर अभी मैंने और भी कुछ क्वांटिटी ऐड किया हूँ, ठीक है। तो आप ये स्टॉक में थोड़ा सा अगर आपके पास में फंड रहेगा तो यहाँ पे भी और थोड़ा सा ऐड करके चल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपको फ्रेश एंट्री करना है तो ये आपके लिए एक बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी बन के आता है, ये स्टॉक में पोजीशन बना के चल सकते हैं, क्योंकि प्रमोटर का कोई इशू नहीं है। यहाँ पे देखिए आरओसी भी बढ़िया है, 35 का आरओसी है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे डेट टू इक्विटी रेशियो देखिए ज़्यादा नहीं है, 0.14 है, और यहाँ पे प्लेज परसेंटेज जीरो है, ऑल टाइम हाई से 50% डिस्काउंट पे मिल रहा है। आपके लिए बहुत बड़ा जी बढ़िया सा एक अपॉर्चुनिटी है। तो नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे, जो कि अभी देखिए एक आइसर मोटर है। आइसर मोटर में मुहूर्त ट्रेडिंग में एक अच्छा सा यहाँ पे ग्रीन कैंडल बन चुका है, ठीक है। तो अभी इसी जो रेंज है ना, इसी रेंज पे आप बाय करके चलिए, क्योंकि अभी 200 डे मूविंग एवरेज को अभी ब्रेक नहीं किया है। 200 डे मूविंग, मूविंग एवरेज को ब्रेक तो कर ही लेगा टेक्निकल के हिसाब से, लेकिन यहाँ पे उसके पीछे का रीजन है, मैं आपको पिछली बार भी बताया था, ये स्टॉक में बाय करने से एक बढ़िया सा गेन हमें मिल सकता है, जो कि अगर एक साल भी आप होल्ड करेंगे ना, एक साल से डेढ़ साल के बीच में आपको बढ़िया सा गेन मिल जाएगा। हो सकता है डेढ़ साल लग जाए या दो साल लग जाए, लेकिन आपको गेन परसेंटेज देख लीजिए कि 86 परसेंटेज का गेन मिल सकता है। क्यों मैं बोल रहा हूँ उसके पीछे का रीजन आप समझिए, ठीक है। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे एक बहुत बड़ा सा कंसोलिडेशन से पार करके स्टॉक निकल रहा है। अगर ऐसा कभी निकलता है कोई भी स्टॉक रुकता भी नहीं है, ठीक है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक बढ़िया सा देखिए बढ़िया सा reverse reverse head and shoulder pattern बन रहा है, ठीक है ना। यहाँ पे थोड़ा सा कंसोलिडेशन हो रहा है, ठीक है। यहाँ से जब निकलेगा ना तो ये स्टॉक बिल्कुल यहाँ पे रॉकेट बन जाएगा, ठीक है। तो इसी हिसाब से मेरा हिसाब से ये पोजीशन बना के बढ़िया सा स्टॉक बना के रख सकते हैं, जो कि निफ्टी फिफ्टी का स्टॉक है। इसमें जितना ज़्यादा रिस्क भी नहीं है। तो यहाँ से अगर पोजीशन बना के चलेंगे आपको कि एटी एटी सिक्स परसेंटेज का गेन भी मिल सकता है ईजिली, ठीक है। जो टारगेट आपका रहेगा ये टारगेट 4600 तक आप लेके चल सकते हैं ये टारगेट। और आपको जो बाइंग लेवल रहेगा तो आप बाइंग लेवल देख लीजिए, जो कि अभी करंट मार्केट प्राइस से आप बाई करके चल सकते हैं, जो कि 2600 का लेवल से बाई करके चल सकते हैं, ठीक है। आपको कभी भी ये स्टॉक मिलता है 2600 से लेके 2500 का लेवल पे आप बिंदास बाई करके चलिए, जो लार्ज कैप स्टॉक है इसमें कोई रिस्क भी नहीं है, ठीक है। और एक बार देख लेते हैं कौन सा कौन सा स्टॉक के बारे में हमने आज डिस्कस किया, जो कि कोलपाल था, उसके बाद में बैंक ऑफ इंडिया, कैम्स और वैभव ग्लोबल और एक आइसर मोटर, ठीक है। तो ये सब स्टॉक में बिंदासली आप पोजीशन बना के चल सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं। अगर आइसर मोटर का हम रिजल्ट भी देखते हैं, रिजल्ट में भी थोड़ा सा पॉजिटिविटी अभी आ रहा है, ठीक है। अभी रिजल्ट पोस्ट किया है कंपनी ने तीन तारीख को। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इसका सेल्स कितना हुआ है। पिछला सितंबर में जो सेल्स था इक्कीस सौ तीस चौंतीस करोड़ का, अभी बाईस बाईस सौ पचास करोड़ का सेल्स हुआ है। अगर हम प्रॉफिट भी देखते हैं, थ्री सेवेंटी थ्री करोड़ का प्रॉफिट हुआ है, जो कि लास्ट क्वार्टर में थ्री फोर्टी थ्री करोड़ का प्रॉफिट था। तो एक बढ़िया सा यहाँ पे थोड़ा सा पॉजिटिविटी आ रहा है। यहाँ पे टू थर्टी सेवन का प्रॉफिट था, अभी थ्री सेवेंटी थ्री करोड़ का प्रॉफिट आया है। तो प्रॉफिट धीरे धीरे इम्प्रूवमेंट होता रहेगा, क्योंकि जिस हिसाब से कोरोना ने इम्पैक्ट किया था, ठीक है। तो अभी बढ़िया सा अभी यहाँ पे एक रिवर्सल आ सकता है और लार्ज कैप स्टॉक है, ठीक है। ये स्टॉक में आपका पोजीशन बना के चलिए, एक अच्छा सा गेन आपको आने वाले टाइम पे मिल सकता है, ठीक है फ्रेंड्स। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। फ्रेंड्स आप लोग लाइक कीजिए, लाइक कीजिए, आपका एक लाइक मेरा मोटिवेशन भी बिल्ड करता है। उसके साथ में जो नया इन्वेस्टर होते हैं उनके पास में ये वीडियो भी पहुंचेगा, वो थोड़ा सा खुद का एनालिसिस करके एक अच्छा सा ट्रेड लेके अच्छा सा गेन ले सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को जरूर लाइक करेंगे तो मुझे भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिलेगा आपका लाइक से, ठीक है। लाइक में कोई पैसे भी नहीं होता है, तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, लाइक भी कर दीजिए। Thank you very much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।